Hello guys, welcome to my another mini blog. तो मेरे यहाँ आई हुई हैं दादी माँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। सुबह सुबह उठने के बाद मेरे सर में काफ़ी तेज़ दर्द हो रहा था, तो दादी माँ ने बोला कि ला मैं थोड़ा सा तेल लगा देती हूँ तो उससे सही हो जाएगा। वैसे तो मैं तेल बहुत ही कम ऑयलिंग करती हूँ और ऐसे तो हो ही नहीं पाती है ऑयलिंग, ख़ुद से ही थोड़ा बहुत लगा लेती हूँ वीकली। और दादी माँ के हाथ से ऑयलिंग करा के बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सुकून मिल रहा है। ऐसा लग रहा है कि वाह, कहाँ जन्नत में आ गई हूँ। दादी माँ के हाथों में सच में जादू है, जादू। <laughs> मैं बोली दादी माँ आप मेरे पास ही रह जाओ हमेशा के लिए। दादी माँ इतना अच्छे से बहुत ख्याल रखी हैं, रखती हैं दादी माँ। दादी माँ की एज तो आप लोग देख ही सकते हैं, काफ़ी एज हो गई है। और हम लोग दादी माँ से बहुत प्यार करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। दादी माँ इस एज में भी इतना एक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा, कि वो अपने सारे काम खुद से करती हैं, किसी को भी नहीं करने देती हैं। और यहाँ आने के बाद भी हम लोग चाहते हैं कि दादी माँ बैठी रहें, लेकिन फिर भी वो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करती रहती हैं। और ये देखो, वंश ने देखा मम्मा ऑयलिंग करा रही है, अरे वंश कैसे पीछे हट सकता है, तो वंश भी आके मेरी गोदी में बैठ गया है और मेरे को बार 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 ऐसे कर रहा है कि मुझे भी ऑयलिंग कर दो। तो मैंने सोचा कि चलो इसको भी थोड़ा सा ऑयल लगा ही देती हूँ। तो <laughs> मैंने वंश को बिठा लिया है और मैं वंश की भी ऑयलिंग थोड़ी सी कर दूँगी। दादी माँ बोलती है नहाने से पहले डेली ऑयलिंग करनी चाहिए, जिससे कि सर्दी नहीं लगती है। तो सर्दियों में आप लोग भी ऑयलिंग किया करिए। सरसों का तेल दादी माँ बोलती है कि बहुत अच्छा रहता है बॉडी के लिए भी, तो सरसों के तेल से दादी माँ ऑयल करती है। मुझे तो सरसों का तेल मतलब लगा लेती हूँ मैं, बट ज़्यादा टाइम तक मैं रोक नहीं सकती सर पे, मुझे सर धुलना ही पड़ता है। और ये वंश की साइकिल आ गई है, ट्राई साइकिल, और ये विकास जो है इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। और वंश को तो ज़्यादा ही एक्साइटमेंट हो रही है कि बस अभी चलाना ही है। और ये क्या, ये हमारे यहाँ छोटे छोटे से क्यूट क्यूट से बच्चे आए हुए हैं, वंश के फ्रेंड्स हैं ये, और ये खेलने आए हैं। और इन्होंने पालक रखी हुई थी पॉलीथिन में, इन्होंने सारी पालक फैला दी है। और ये छोटा वाला तो ज़्यादा ही एक्टिव है, ये तो भाई आप लोग देख सकते हो उठा के, और ये पता है पालक उठा के डायरेक्टली खाने की भी कोशिश कर रहा है, लेकिन ऐसे नहीं खाना चाहिए।
ये तीनों तो आपस में ही खूब इंजॉय कर रहे हैं।
तो हम लोगों ने फिर थोड़ी देर बाद पूरा क्लीन करा और हम लोग को भी देख के बड़ा मज़ा आ रहा है, ये लोग बहुत मस्ती कर रहे हैं। ये देखो, अरे तन्मय क्या कर रहे हो, इसको तो बहुत ही मज़ा आ रहा है। और हम लोगों ने इनको फ्रूटी दी, तो इनको फ्रूटी में, वंश को फ्रूटी में इंटरेस्ट नहीं है, वंश को तो लस्सी चाहिए। ऑल्दो ये लस्सी और फ्रूटी दोनों ही नहीं पीता है, आ, लेकिन क्या है कि बच्चे बाकी ले रहे हैं तो इनको भी लग रहा है कि अरे मैं कैसे पीछे रह जाऊँ, तो वंश को भी चाहिए। तो वंश बार बार लस्सी लेके ले रहा है और फेंक रहा है। इसको लग रहा है कि पता नहीं क्या है, इसको ज़्यादा कुछ अभी ये सब चीज़ें हमने इंट्रोड्यूस नहीं की हैं। और इसी के साथ आज का ये ब्लॉग मैं एंड कर रही हूँ। कमेंट में बताना आपको मेरा ब्लॉग कैसा लगा। Thanks for watching my blog. Thank you, bye bye.